Namaskar dosto aajke iss video में मैं आपको आपकी female dog pregnant hai ya nahi ये आप घर पर ही कैसे पता कर सकते हैं इसके बारे में सारी जानकारी बताने वाला हूँ। कौन से कौन से ऐसे तरीके हैं दोस्तों जिनसे आप अपने घर पर ही बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं कि आपकी डॉग प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। जब भी दोस्तों आप अपने डॉग की मीटिंग कराते हो तो आपको तुरंत ही आठ दस दिनों में पता नहीं चलेगा, आपको पैंतीस से चालीस दिनों तक का वेट करना पड़ेगा। पैंतीस से चालीस दिनों तक दोस्तों पपीज़ की ग्रोथ फीमेल डॉग के पेट के अंदर अच्छी तरीके से होने लग जाती है। नहीं तो दोस्तों बहुत से लोग अपने डॉग की मीटिंग करा लेंगे और तुरंत उन्हें आठ दस दिनों में ही चेक करने लग जाएंगे, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अब दोस्तों सबसे पहला तरीका जानने का तो ये है कि जब भी आप अपने डॉग की मीटिंग कराने के लिए जाओगे तो आपको अपने फीमेल डॉग के निपल्स का एक फोटो निकाल लेना है। और जब भी दोस्तों पैंतीस से चालीस दिन हो जाएंगे तो आपको तभी का और अभी का डिफरेंस देखना है, क्योंकि दोस्तों जब भी डॉग प्रेग्नेंट हो जाती है तो दोस्तों उनके निपल्स की साइज बढ़ने लग जाती है और उनका कलर भी दोस्तों पिंक होने लग जाता है। दोस्तों मैंने इस फीमेल की मीटिंग एक महीने पहले कराई थी और मैंने उस टाइम इसका, इसके निप्पल का फोटो एक निकाल लिया था, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और ये दूसरा वाला फोटो दोस्तों अभी का है, आप इन दोनों में डिफरेंस देख सकते हो। जो पहले वाला फोटो है दोस्तों उसमें इसके निप्पल की साइज छोटी है, लेकिन अभी का जो फोटो है दोस्तों इसमें इसके निप्पल की साइज बड़ी भी हो गई है और उनका कलर भी दोस्तों पिंक हो गया है। तो ये तरीके से आप अपने घर पर ही बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं दोस्तों कि आपकी डॉग प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। अब दोस्तों दूसरा तरीका ये है कि अगर आपकी फीमेल डॉग प्रेग्नेंट हो गई है तो दोस्तों उसका बिहेवियर, उसका व्यवहार अचानक से चेंज होने लग जाएगा। अगर आपकी फीमेल डॉग बहुत ही एक्टिव रहती थी, बहुत ही खेलती थी, कूदती थी, तो वो अचानक से शांत रहने लग जाएगी। और जब भी दोस्तों डॉग प्रेग्नेंट हो जाती है तो वो बहुत ज़्यादा सोने लग जाती है, नॉर्मल डॉग्स के मुकाबले वो बहुत ज़्यादा सोने लग जाती है। तो ये भी एक तरीका है दोस्तों पता लगाने का। अब दोस्तों तीसरा तरीका ये है कि आपके फीमेल डॉग का वजन बढ़ने लग जाएगा, क्योंकि दोस्तों जब भी डॉग प्रेग्नेंट हो जाती है तो उनका वजन बढ़ने लग जाता है। इसलिए दोस्तों जब भी आप अपने डॉग की मीटिंग कराने के लिए जाओगे तो आपको उस टाइम अपने डॉग का वजन चेक करा लेना है। और जब पैंतीस से चालीस दिन हो जाएंगे तो आपको उसका दोबारा से वजन चेक करा लेना है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके डॉग का वजन बढ़ा है या नहीं बढ़ा है, आपकी डॉग प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। अब दोस्तों अगर आपने अपने डॉग की मीटिंग करा ली है तो आपको अपने डॉग का अच्छी तरीके से ख्याल रखना है, उन्हें हेल्दी, अच्छा और एकदम फ्रेश डाइट खिलाना है। आप अपने डॉग को दोस्तों मल्टीविटामिन और कैल्शियम भी दे सकते हो, क्योंकि दोस्तों जब भी डॉग प्रेग्नेंट हो जाती है तो उन्हें मल्टीविटामिन और कैल्शियम की बहुत ज़रूरत पड़ती है और इससे पपीज़ की ग्रोथ भी अच्छे से होती है। और अगर दोस्तों आपने अपने डॉग की मीटिंग करा ली है तो आपको उसकी मीटिंग कराने के एक महीने बाद उसका खाना भी बढ़ा देना है। जैसे कि अगर आप अपने डॉग को दिन में दो बार खाना खिलाते हो तो आपको उसकी मीटिंग कराने के एक महीने बाद उसे दिन में तीन बार खाना खिलाना है। इससे दोस्तों पपीज़ की ग्रोथ भी अच्छे से होगी और पपीज़ हेल्दी भी होंगे। तो ये कुछ ऐसे तरीके हैं दोस्तों जिनसे आप अपने घर पर ही बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हो कि आपकी फीमेल डॉग प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। और एक तरीका है दोस्तों पता लगाने का जिससे आपको सौ प्रतिशत पता चल जाएगा कि आपकी डॉग प्रेग्नेंट है या नहीं है। तो वो तरीका ये है दोस्तों कि आपको अपने डॉग का एक्सरे या फिर सोनोग्राफी करानी पड़ेगी।
एक्सरे या फिर सोनोग्राफी में आपको सौ प्रतिशत पता चल जाएगा कि आपकी डॉग प्रेग्नेंट है या नहीं है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों डॉग से रिलेटेड वीडियोस मैं अपने चैनल पर बनाता रहता हूँ। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।